Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देख रहे हैं nursing care plan on typhoid या फिर Enteric Fever. ठीक है, इसको Enteric Fever भी बोलते हैं। Paediatric, medical surgical nursing, community health nursing और फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में ये टॉपिक आप बना सकते हो। जितने भी नर्सिंग के स्टूडेंट्स हैं सबके लिए ही हेल्पफुल है। तो अब टॉपिक देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो है पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन डाटा लिखना है, आपको सबको पता ही है ये चीज़ें। Typhoid Fever जो होता है ये salmonella typhy बैक्टीरिया होता है, उसकी वजह से ये होता है। और कॉन्टामिनेटेड फूड एंड वाटर जब ले लेते हैं तो उसकी वजह से मेनली ये हमारे पेट ख़राब इसमें रहने लग जाता है, इंटेस्टाइन को ये अफेक्ट करता है। डायरिया, वॉमिटिंग, हेडेक जैसी प्रॉब्लम और फीवर रहना, step ladder fever इसमें होता है। वो जैसे सीढ़ियाँ होती हैं वैसे धीरे धीरे करके इसमें फीवर आता है और वो पूरा अपने पीक तक जाने के बाद फिर रिड्यूस होता है। तो इसमें इस तरह का फीवर आता है। तो सबसे पहले हम लोग ये लिखेंगे, इसमें पेशेंट का नाम वगैरह लिखेंगे, age, sex, IP number, ward कौन सा है उनका, और एड्रेस, डेट ऑफ एडमिशन, उनका डायग्नोसिस, सब कुछ लिख लेना है। चीफ कंप्लेंट्स बतानी है, जो जो उनकी मेजर कंप्लेंट्स हैं वो लिखनी है। साथ में यहाँ पे आप फीवर भी ऐड कर सकते हो क्योंकि फीवर भी इसमें आता है, तो फीवर भी इसमें लिख लेना है। वॉमिटिंग, हेडेक है पेशेंट को। उसके बाद बतानी है हिस्ट्री प्रेजेंट और पास्ट की। प्रेजेंट में तो वही जो कंप्लेंट्स हैं वो आप सब लिखोगे और वो कब एडमिट हुए, कहाँ एडमिट हुए, ये सब कुछ लिखना होता है। पास्ट में कोई उनकी प्रॉब्लम रही है वो वाली आपको इसमें नोट करनी है। अगर पास्ट में कोई उनकी इलनेस है पेशेंट की आपके तो लिखोगे। नेक्स्ट आती है बर्थ हिस्ट्री, क्योंकि हमने ये चाइल्ड लिया है तो इसलिए इसमें इसकी बर्थ हिस्ट्री जो है एंटीनेटल, नेटल, पोस्ट नेटल, वो सारी हिस्ट्री इसमें लिखनी होगी। इसमें अपगार स्कोरिंग वगैरह है। फिर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इसमें आ जाएगा, क्योंकि पीडियाट्रिक का भी आप बना सकते हो इसे, कि पीडियाट्रिक का फॉर्मेट इसमें फॉलो हो रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको फंडामेंटल में नहीं बना सकते, उसमें ही बना सकते हो। जितने सब्जेक्ट मैंने बताए हैं सब में बनाया जा सकता है। यहाँ पे इसकी ग्रोथ लिखोगे आप, कैसी वेट यानी कि वेट वगैरह, gross motor, fine motor, socialisation कैसा है, कॉग्निशन कैसा है, कॉग्निटिव, तो ये सब इसमें चीज़ें इंक्लूड की जाएंगी। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में आप थोड़ा थोड़ा इसमें नोट करोगे चीज़ें। फिर physical एग्जामिनेशन लिखोगे। देखो इसमें physical एग्जामिनेशन बहुत ही थोड़ा सा है और आप इसमें ऐड कर सकते हो। मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं जिसमें physical एग्जामिनेशन आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप नोट कर सकते हो। Head to toe examination, general appearance, vitals patient के नोट करने हैं और जो भी कोई फिजिकली कोई प्रॉब्लम है तो वो नोट करना है। नहीं तो आप physical एग्जामिनेशन में तो ऐसा होता है कि सब कुछ आप नॉर्मल बता सकते हो कि भाई ये चीज़ में ऐसी कोई अबनॉर्मेलिटी नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है। ये फैमिली हिस्ट्री आ गई जिसमें फैमिली मेम्बर्स के नेम आएंगे और उनका क्या रिलेशन है पेशेंट के साथ और उनका क्या हेल्थ स्टेटस है, ये सब लिखा जाएगा। family tree आपको बनाना है और पेशेंट को अलग से वहाँ पे रिप्रेजेंट करना है। इसमें कीज़ नहीं है तो आप पे कीज़ भी आप लिख सकते हो कि भाई ये मेल के लिए है, ये फीमेल के लिए है और ये, ये जो है वो पेशेंट के लिए है।
ये फैमिली हिस्ट्री यहाँ पर प्रीनेटल हिस्ट्री बताई गई है, उसके बाद नेटल हिस्ट्री, फिर इम्यूनाइजेशन में पेशेंट को जैसे कि यहाँ लिखा है कि child receive all immunize immunization vaccine, जो भी वैक्सीन है उसको उसकी एज के अकॉर्डिंग सभी वैक्सीन्स लग चुकी हैं। एंथ्रोपोमेट्रिक मेजरमेंट में जैसे उसकी हाइट लिखोगे आप, हेड सरकमफेरेंस लिखोगे, एग्जामिनेशन पैटर्न लिखोगे, तो यहाँ पर उसका ये जो है ना, ये सॉरी ये एलिमिनेशन आएगा यहाँ पे, इसको ठीक कर लेना, एलिमिनेशन लिख देना यहाँ पे। फिर यहाँ पे डेवलपमेंटल हिस्ट्री पेशेंट की आ जाएगी, जिसमें कि माइल्ड स्टोन आ जाते हैं। माइल्ड स्टोन के अंदर फिर सोशल स्माइल कब उसके, जैसे कि बच्चे की कुछ नॉर्मल एज रहती है उसमें फिर उसकी वो डेवलपमेंट होती है कि कुछ एक तीन महीने में बच्चा सोशल स्माइल करता है, फिर वो छः से आठ महीने के बीच में सिटिंग करने लग जाता है, फिर वो चलने फिरने लग जाता है, तो ये सब कुछ होता है। वही आपको इसमें नोट करना है उसका डेवलपमेंट का क्या माइलस्टोन रहा है। Sitting independence, crawling, standing without support, तो एक साल तक तो वो चलने लग जाता है, फिर वो बोलना कब शुरू किया, ये सब कुछ चीज़ें इसमें आएगी और फिर वो आप उनके पेरेंट्स से पूछ कर भी नोट कर सकते हो उसमें। फिर इन्वेस्टिगेशन आएंगी, जिसमें कि मेन इसमें क्या होता है ना कि सीबीसी का टेस्ट और विडाल टेस्ट ये लिखा है यहाँ पे, तो ये इसमें typhoid के जो पेशेंट है उनमें ज़रूरी रहता है करवाना, ये ज़्यादा ज़रूरी है इससे कंफर्म करने के लिए चीज़ों को। तो यहाँ पे H B, T L C, D L C, neutrophils और फिर आगे डी एल सी के फर्दर टाइप्स होते हैं ना, ई एस आर हुआ है और विडाल टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है, ये देख सकते हो आप। ये ग्यारह हज़ार लिखना है यहाँ पे, चार हज़ार से ग्यारह हज़ार तक नॉर्मल टी एल सी होता है और मेनली जो टी एल सी typhoid के केस में लो हो जाता है, टी एल सी जो ल्यूकोसाइट है, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट, वो ल्यू ये कम हो जाता है इसमें, ल्यूकोसाइटोपिनिया इसको कहते हैं, तो वो इसमें कम हो जाता है। ये देखिए ये गलत लिखा है यहाँ पे भी आपको ठीक करना है, एच बी ठीक करना है। ये ग्राम पर डी एल करके इसकी वैल्यू यूनिट इसको पीछे लिखते हैं, ग्राम पर डी एल, यहाँ पे ऐसे लिखना है आपको, जी पर डी एल, ग्राम पर डी एल। और यहाँ पर भी आपके पेशेंट का जो एच बी होगा, मान लो उसका फोर्टीन एच बी है तो फोर्टीन आप यहाँ पे लिख सकते हो। थोड़ा सा इसमें हेरा फेरी है, नंबर काफ़ी आगे लिखा हुआ है तो वो आपको ठीक कर लेना है। फिर ये ट्रीटमेंट है, इसमें सिप्रोफ्लॉक्सिन एक एंटीबायोटिक, ऑफ्लॉक्सिन भी दिया जाता है, पीसीएम क्योंकि फीवर के लिए दिया जाता है। वॉमिटिंग की प्रॉब्लम अगर रहती है तो फिर एमसेट उसमें दे सकते हैं। ये फोर एम जी वाला है, चार एम दो एम एल में आता है, फोर एम जी का। ये सब कुछ उसका दिया जा रहा है पेशेंट को।
तो अब देख लीजिए नर्सिंग डायग्नोसिस। तो इसमें है फर्स्ट जो डायग्नोसिस है वो है imbalance nutritional status less than body requirement related to inadequate diet intake, क्योंकि इसमें typhoid के जो पेशेंट होते हैं उनमें ना एनोरेक्सिया की प्रॉब्लम होती है। तो आपको पेशेंट का असेसमेंट सबसे पहले करना है, सब्जेक्टिव डाटा नोट करोगे, उसकी मदर कंप्लेंट करे कि भाई चाइल्ड बच्चा जो है खाना नहीं खा रहा है, आप ये ऑब्जर्व करोगे कि वो वीक है, फटीगनेस आपको देखने को मिलेगी। गोल आपका रहेगा कि उसका न्यूट्रिशनल स्टेटस जो है वो मेंटेन करना है। फिर इंटरवेंशन हम करेंगे, जैसे कि उसमें असेसमेंट है, सबसे पहले उसका हाइट वेट देखेंगे कि हाइट के अकॉर्डिंग क्या उसका वेट है, कितना वेट उसका कम हो रहा है। उसको स्मॉल और फ्रीक्वेंट डाइट यानी कि थोड़ा थोड़ा थोड़ी थोड़ी देर बाद देंगे, एक साथ उसको ज़्यादा नहीं देंगे। प्रोटीन देने की कोशिश करेंगे ताकि वेट मैनेजमेंट हो सके। लिक्विड देंगे उसे, क्योंकि वो अगर नहीं खा रहा है तो फिर लिक्विड डाइट भी दे सकते हैं। और फिर इवैल्यूएशन करना है आपको। वैसे इसमें इम्प्लीमेंटेशन नहीं है तो वो भी आप एक कॉलम इसमें बना लेना इंटरवेंशन के बाद। अब देखते हैं नेक्स्ट, ये नेक्स्ट है, इसमें दो डायग्नोस हैं, ये है, ये है, दो है, ठीक है। तो पहला देखो, पहला है altered body temperature more than body more than normal related to infection. तो जो बॉडी का टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हुआ है, फीवर है पेशेंट को, वैसे कंप्लेंट्स में नहीं था पर आपको लिख लेना है क्योंकि इसमें होता है फीवर। तो, तो उसके लिए आप असेसमेंट आपका पहले रहेगा कि भाई आप उसका फीवर चेक करोगे, फिर आपको पता चलेगा फीवर है, पायरेक्सिया है, तो आपका ये गोल रहेगा कि रिड्यूस करना है, नॉर्मल टेम्परेचर में आना चाहिए। उसके लिए इंटरवेंशन आपको करना है जिसमें कि स्पंजिंग मेन रहता है और एक ऐसा एनवायरनमेंट, सॉरी स्पंजिंग रहता है और लिक्विड डाइट पेशेंट को रखते हैं, साथ में एंटीपायरेटिक्स इसमें दी जाती हैं, पोजिशनिंग का ध्यान रखना होता है और उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो कंटिन्यूस थोड़ी थोड़ी देर में मैं चेक करना है। उसके बाद नेक्स्ट है डिस्टर्ब स्लीपिंग पैटर्न। तो ये डिजीज़ कंडीशन की वजह से उसका स्लीपिंग पैटर्न में कुछ प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी आप इंटरवेंशन करोगे और यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन बना सकते हो, क्योंकि डिजीज़ है उसको फीवर बार बार आएगा तो उससे क्या होगा कि बार बार बेचैनी होती है, रेस्टलेसनेस होने की वजह से घबराहट होती है, एंग्जाइटी होती है और फिर स्लीपिंग पैटर्न जो है वो डिस्टर्ब होता है। उसको आपको मेंटेन करना है। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, उसको ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर सकते हो जिसमें कि स्लीप आए, उसको रात को मिल्क दे सकते हो अगर वो लेता है तो दे सकते हो। पोजिशनिंग का ध्यान रखना है, लाइट्स ऑफ करनी है, बहुत चीज़ें हैं जो आप उसमें ऐड कर सकते हो, उसमें ऐड नहीं है तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो ये हो गए तीन डायग्नोस। तीन डायग्नोस बहुत होते हैं। इसके अलावा अगर और भी आप बनाना चाहते हो तो आप फियर एंड एंग्जाइटी का बना सकते हो, क्योंकि छोटा बच्चा है तो वो घबराएगा, हॉस्पिटल पे जैसे एडमिट होगा तो उसे थोड़ा बहुत डर वर लगता है।
ये आप कर सकते हो। और नॉलेज डेफिसिट का एक डायग्नोस बना सकते हो आप, ठीक है। लास्ट में हेल्थ एजुकेशन लिखनी है, तो प्रॉपर डाइट के बारे में, इनटेक न्यूट्रिशन के बारे में हम पेरेंट्स को एजुकेट करेंगे इसमें, मेन तो पेरेंट्स को ही एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। और डिजीज़ के बारे में बताएंगे कि ये किस तरह स्प्रेड होती है, ये आप चीज़ें इसमें एक्सप्लेन कर सकते हो इनको कि जिस वजह से स्प्रेड होती है उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और पर्सनल हाइजीन मेंटेन करना है, यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो ये चीज़ें, पर्सनल हाइजीन को मेन रखना है इसमें। प्रॉपर मेडिकेशन लेनी है, पेरेंट्स को बताना है मेडिकेशन के बारे में, टाइम टू टाइम लेनी है, प्रोवाइड करना है साइकोलॉजिकल सपोर्ट। और स्पेशली जो एनवायरमेंटल हाइजीन है, पर्सनल हाइजीन है, उसके बारे में इनको अच्छे से एक्सप्लेन करना है, ठीक है। उसके बाद आप अपने टॉपिक को कंक्लूड कर सकते हो, bibliography लिख सकते हो, जैसे एम एस एन की कोई बुक है तो उसका जहाँ पर typhoid का टॉपिक है आपका उसका पेज लिख सकते हो। तो इस तरह से आपका typhoid का ये टॉपिक बनेगा। तो ये आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगी वीडियो typhoid के टॉपिक अगर आप चाहते हो तो, क्योंकि मुझे काफ़ी पहले कमेंट आया था बट ये टॉपिक मेरे पास अवेलेबल नहीं था, अभी मुझे मिला है तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर देना चाहिए, तो मैंने कर दिया है।